सरकार ने Pradhan Mantri Awas Yojana की नई लिस्ट जारी कर दी है। Pradhan Mantri Awas Yojana की लिस्ट में अपना नाम देखने के लिए मैं यहां पर आपको दो तरीका बताने वाला हूं। आप अपनी सुविधा अनुसार इन दोनों में से किसी भी एक तरीके से Pradhan Mantri Awas Yojana की नई लिस्ट में अपना नाम देख सकते हैं। तरीका नंबर 1, आधार नंबर के जरिए। इस तरीके से Pradhan Mantri Awas Yojana की नई लिस्ट में अपना नाम देखने के लिए आपको अपने आधार नंबर की ज़रूरत पड़ेगी। इसके लिए सबसे पहले आपको pmaymis.gov.in की वेबसाइट पर आना होगा। यहाँ सबसे पहले आपको सर्च बेनिफिशरी पर आना है, फिर सर्च बाय नेम पर क्लिक कर देना है। सर्च बाय नेम पर क्लिक करते ही आपके सामने एक सर्च बॉक्स ओपन होकर आ गया है। यहाँ आपको अपने 12 अंकों का आधार नंबर डाल देना है। इसके बाद शो पर क्लिक कर देना है। यदि आप सही सही अपना आधार नंबर भरते हैं तो शो पर क्लिक करते ही आप Pradhan Mantri Awas Yojana की लिस्ट में अपना नाम और अपनी डिटेल्स चेक कर सकेंगे। तरीका नंबर 2, बिना आधार नंबर के। यदि आपके पास आधार कार्ड नहीं है या फिर आपका आधार कार्ड खो गया है तो भी आप Pradhan Mantri Awas Yojana की नई लिस्ट में अपना नाम चेक कर सकते हैं। बिना आधार के Pradhan Mantri Awas Yojana की लिस्ट में अपना नाम देखने के लिए आपको दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। एक आपका मोबाइल नंबर, दूसरा आपका रजिस्ट्रेशन आईडी या असेसमेंट आईडी। Pradhan Mantri Awas Yojana के तहत आवेदन करने पर आपको रजिस्ट्रेशन आईडी या असेसमेंट आईडी मिलता है। दूसरे तरीके से भी Pradhan Mantri Awas Yojana की लिस्ट में अपना नाम देखने के लिए आपको pmaymis.gov.in की वेबसाइट पर आना होगा। यहाँ सबसे पहले आपको सिटीजन असेसमेंट पर आना है, फिर ट्रैक your assessment status पर क्लिक कर देना है। यह एक नया पेज खुल गया है। यहाँ आप दो तरीके से Pradhan Mantri Awas Yojana की लिस्ट में अपना नाम चेक कर सकते हैं। एक है by name, father's name and mobile number और दूसरा है बाय असेसमेंट आईडी। आप दोनों में से किसी भी एक तरीके से अपना नाम Pradhan Mantri Awas Yojana की लिस्ट में चेक कर सकते हैं। यदि आपके पास असेसमेंट आईडी है तो आपको बाय असेसमेंट आईडी को सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपको यहाँ अपना असेसमेंट आईडी और यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालकर सबमिट के बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका नाम और आपकी सारी जानकारी आपके सामने आ जाएगी। यदि आपके पास असेसमेंट आईडी नहीं है तो फिर आपको by name, father's name and mobile number को सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपको इस ड्रॉप डाउन मेनू पर क्लिक कर देना है और यहाँ से अपने राज्य का चयन कर लेना है। मैं यहाँ से बिहार राज्य का चयन कर लेता हूँ। फिर आपको यहाँ इस ड्रॉप डाउन मेनू पर क्लिक कर देना है और यहाँ से अपने ज़िले का चयन कर लेना है। मैं यहाँ से भागलपुर ज़िले का चयन कर लेता हूँ।
फिर आपको यहाँ इस ड्रॉप डाउन मेनू पर क्लिक कर देना है और यहाँ से अपने शहर का चयन कर लेना है। मैं यहाँ से भागलपुर शहर का चयन कर लेता हूँ। फिर आपको यहाँ अपना नाम लिख देना है। मैं यहाँ अपना नाम लिख देता हूँ। फिर आपको यहाँ अपने पिता का नाम लिख देना है। मैं यहाँ पर अपने पिता का नाम लिख देता हूँ। फिर आपको यहाँ अपना मोबाइल नंबर लिख देना है। मैं यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर लिख देता हूँ। यहाँ आपको वही मोबाइल नंबर लिखना है जो मोबाइल नंबर आपने आवेदन करते समय दिया था। फिर आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करने के साथ ही Pradhan Mantri Awas Yojana की नई लिस्ट की आपकी सारी जानकारी आपके सामने आ जाएगी। इस तरह से आप आसानी से बिना आधार के भी लिस्ट में अपना नाम चेक कर सकते हैं। अगर Pradhan Mantri Awas Yojana की नई लिस्ट में आपका नाम आ जाता है तो भारत सरकार आपको घर बनाने के लिए 6 लाख रुपये तक के होम लोन पर 2,67,000 रुपये, 9 लाख रुपये तक के होम लोन पर 2,35,000 रुपये और 12 लाख रुपये तक के होम लोन पर 2,30,000 रुपये की सब्सिडी देती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में यहीं तक। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.